अलो नाइन्थ क्लास स्टुडेंट्स एक वीडियो एक सवाल यह रहा आप लोगों के सामने सिंपल सा सवाल है एक मंक्स या दो मंक्स में टीछे को यह आपको देना चाहिए तो देखे सवाल क्या है सवाल यह है कि a guy attached a wire 24 meter long to a vertical pole अब यह कह रहा है एक कोई person है वो attach कर रहा है wire को जो की wire 24 meter long है to a vertical pole एक pole है जो की vertical standing position में है और इस pole से किसी ने wire को tight किया ठीक है तो wire को उपर से attach किया attach करके वो wire को लेके चला तो pole वो कह रहा है vertical pole of a height 18 meter pole की जो height है यह आपको दी है 18 meter और आपको wire की height दी है 24 meter यह रहा 24 meter की wire ठीक है and has a stake attached to the other end stake का मतलब होता है खूटा खूटा पता होगा आप लोगों को मुझे comment box में जू बताइएगा खूटा एक basically एक लकडी का तुकड़ा यह लोहे का सर्या जो इस end पे बंदा हुआ है जैसे आपने tent house वालों को देखा होगा जो वह रस्सी बानते हैं तो वह एक इतनी टाइट करके खूटा बान देते हैं उससे रस्सी को टाइट कर देते हैं तो basically 24 meter long wire है जिसको stack it through वह टाइट करेगा यहां पर इस तरह का सवाल है तो how far from the base base से कितनी दूर वह इस खूटे को टाइट करे पॉल शुट बी stack be driven so that the wire will be tighten wire एकदम tight खिच के यहां पर बन जाए तो उसको कितनी दूर पर यह बानना that means आपको बेस पता करना है बेस का distance पता करना है तो यहां पर देखिए जैसे मैं इस तरह का सवाल देखता हूं तो पॉल क्योंकि वर्टिकल पोजीशन में है तो पॉल बेस से बनाएगा 90 डिगरी का एंगल और इस 90 डिगरी के सामने होता है आपको पता क्या करना है तो आपको पता करना है बेस देखिए यहां पे हम लोग सिंपल सा यूज करेंगे पाइथो थियूरम का तो पाइथो गोरियस थियूरम का यूज करके आप इसको कर सकते हैं इतना असान है जल्दी से में से पहले आप कमेंट बॉक्स में अंसर बताइए देखिएगा 90 डिगरी के सामने अगर मैं ट्राइंगल का नाम देदू ए बी सी तो जो एसी है यह वायर है यह एक हाइपोटेनियूस है देट मीज एसी का स्क्वायर क्या है हमारा फॉर्मूला हमारा फॉर्मूला है हाइपोटेनियूस स्क्वायर इस इकोज टू परपैंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर आप देखिएगा एसी का स्क्वायर किसके बराबर आएगा तो यह इस पॉल परपैंडिकुलर परपैंडिकुलर मतलब बेस से जो 90 डिगरी का अंगल बना रहा है, तो यहां पर आपका AB AB जो है यह पोल है AB का स्क्वाइर प्लस बेस स्क्वाइर बेस स्क्वाइर है यहां पर BC तो यह रहा BC का स्क्वाइर clear, देखिएगा यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो हमें हाइपोडेनूस पता है, that means 24 का आप सॉल कर दीजी, आपके सामने बेस स्क्वाइर की value आजाएगी तो आप देखेंगे, बेस स्क्वाइर तो यहीं पर छोड़ दीजी, क्योंकि इसके आगे positive sign है, इसको यहीं छोड़ दीजी 18 को 24 के पास ले जाएए तो 24 का स्क्वाइर माइनस 18 का स्क्वाइर जल्दी से 24 स्क्वाइर और 18 स्क्वाइर की अगर हम value निकालते हैं तो यह आएगी something 526 24 multiplied with 24 is 16 2 into 4 is 8, 8 plus 1 is 9, 96 multiplied with, sorry cross 2 into 4 is 8 and 2 into 2 is 4 यह value हमारी आ रही है, कितनी 6 8, 8, 16, 17 17 का साथ कहरीवन 5, 76 तो यहाँ पर यह आएगा 576 minus अब आपको निकालना है 18 का स्क्वाइर तो 18 का स्क्वाइर अगर आप देखें तो यह आपका होता है 8, 1 times is 8, 9 or 10 तो 144 multiplied with यह आजाएगा 4 और यह आजाएगा 12 324 clear है, तो यहाँ पर देखिएगा आपको यह मिल गया बेस का स्क्वाइर इसको आप solve कर लीजिए तो जैसे ही आप इसको solve करेंगे तो आपकी जो बेस स्क्वाइर की value है वो 576 से 324 को जैसे ही आप minus करते हैं, तो देखिएगा 576 से अगर मैं 324 को minus करूँ तो यहाँ पर 6 में से 4 गए 2, 7 में से 2 गए 5 ठीक है, और 5 में से 3 गए 2 तो यहाँ पर बेस स्क्वाइर की value आएगी 252 और अगेन बेस की power में 2 था इस 2 को remove करने के लिए दूसरे side पर radical का symbol लगेगा और root 252 तो इसको आप solve कर लिजिए, आपका answer आजाएगा देखिए, root of 252 को solve करने के लिए मतलब base, base है आपका cb तो cb निकालने के लिए आप क्या करेंगे तो cb निकालने के लिए आप 252 के factors निकाल लिजिए, देखिए rough work मैं यहाँ पर आपको करके दिखा रहा हूं बार-बार, 252 के अगर मैं factors निकालता हूं, तो 2, 1 times 2 2, 2 times 4 and 2, 6 times 12 2, 6 times 12, 2, 3 times 6 3, 2 times 6 3, 1 times 3 and 3, 7 times 21 तो यह आजाएगा 6 root 7 2 और 3 देखिएगा, root के अंदर यहाँ पर जो factors आ रहे हैं वो आ रहे, 2 into 2, 3 into 3, into 7 clear है, और finally CB की value, यहाँ से एक pair बाहर, यहाँ से एक pair बाहर तो 2 into 3, root 7 और कुल मिला के CB की जो value आ गई, वो आ गई है, 6 root 7 क्या, unit है आपका meter, तो उमीद करता हूं आपने जल्दी से comment box में मुझसे पहले answer दिया होगा clear है, तो यहाँ पर CB, 6 root 7 meter, इसी तरह के अच्छे सवाल पाने के लिए बने रही है, मैंगनेट बेंस के platform पे, follow करते रही है हमें telegram, instagram, twitter, telegram के through, और यहाँ पे अगर आप चाहते हैं, booklets पाना तो चल्दी से नीचे जाके form fill up करिए मतलब description box में जाएए, link मिलेगा, link पे form fill up करिए आइंगनेट बेंस के जितने भी team है, वो आपके आएगी जल्दी से contact में और आपको यह booklets available करा दी जाएगी जो की basically sample papers mock test papers और उनके solution booklets है, आप तक यह booklets जल्दी पहुंचाने का जिम्मेदारी मेरी है लेकिन उससे पहले आपको form fill up करना होगा मिलते हैं नेक्स सवाल में तब तक के लिए ध्यान रखो, bye and take care